आप बहुत सारा एफर्ट इस चीज़ पर लगाते हो कि आप जो भी इवेंट करो जो भी एक्शन लो जो भी एक्टिविटी करो वो विजुली जो है वो इंस्टाग्राम फेस्बुक के लिए अपीलिंग होनी चाहिए तो आपकी जो सोशल मीडिया प्लैनिंग है वो निर्धारत कर रही है वो डाइरेक्शन दे रही है आपके काम को समझो इस चीज़ को अब बात समझे आपका काम ऐसा हो कि अपने आप अपने आप वो it has relevance for the community it has relevance to a larger audience it has relevance आप उसको अगर प्यार से खींच के शूट करके उसको डालते हैं सोशल मीडिया पे तो लोगों को समझाए बात लेकिन अगर आप reverse चलते हैं कि नहीं क्योंकि यह मैं क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि हम यह देख रहे हैं हम यंग्स्टर्स को मुझे बहुत फिकर होती है क्योंकि मुझे बहुत उमीद है मुझे बहुत होप है यंग्स्टर्स से हमारी उमर तो निकल गई अब मेरे को यंग्स्टर्स से बहुत होप है कि वो अच्छा काम करेंगे लेकिन हम देखते हैं कि वो इस तरह से चल रहे हैं काम करके उसको सोशल मीडिया पे डालना एक चीज है लेकिन सोशल मीडिया के हिसाब से आप सारी प्लाइनिंग करो आप उसकी फ्रेमिंग करो आप उसकी इवेंट की डेट निर्धारत करो कहां लगाना है कैसे लगाना है मतलब तो होल पूरा फोकस जो है वो आपका पहले सोशल मीडिया होता है उसके बाद ठीक है टेन ट्वैंटी परसन काम भी कर लेंगे ये चीज मत कीजे पहले काम ठीक है और जब आप लगातार काम करते रहेंगे लगातार एक्शन करते रहेंगे तो जनाब उसमें से सोशल मीडिया स्टोरी अपने आप निकलेंगे अपने आप निकलेंगे आपको भी मज़ा आएगा और देखने वालों को भी मज़ा आएगा तो काम पहले और सोशल मीडिया बाद में लेकिन अभी 90-95% केसेस में मैं देख रहा हूं हम भी सद्रक्ष आए songs कि क्या हो रहा है वो यह हो रहा है so क्या होता है everything looks very dramatised everything looks very tailor-made everything looks very customized everything looks हम कही जाते हैं कमस एंगल पर आप खड़े होंगे कहां से ऐसे receive करेंगे किस तरह से फूल, माला, politicians को बुलाना तुम्हारी social activity में politician का क्या लेना देना अगर तुमको पेड़ पौदे लगाने हैं तो मंतरी जी का क्या लेना देना उसमें तुम पहले action तो लो you are so bothered कि photo में कौन कौन आएगा क्यों क्योंकि आपको office में लटकानी है वो photograph you want to hang it on a frame ऐसे काम नहीं होता हो जाएगा पांदस परसंड कर लो गया मैं सिरफ इसलिए बार-बार बच्चों आपको समझाता हूँ so that आपको काम करने में अच्छा लगे and आपकी quantity and quality जो है काम की वो ज्यादा अच्छी होगी there is more integrity to your work that is why I keep explaining these things to you जो है to